नमस्कार दोस्तों, welcome back to Pyrosoft. और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं foreach loop के बारे में। और हमने पिछले वीडियो में देखा था फॉर लूप का कॉन्सेप्ट देखा था पूरा, और किस तरीके से फॉर लूप काम करती है वो हमने देखा था पूरा का पूरा। और आज के वीडियो में हम थोड़ा फॉर लूप का एक्सट्रीम वर्जन देखेंगे, foreach loop. और सारे के सारे लैंग्वेज में अगर आपने देखा होगा java में, सी लैंग्वेज में तो foreach loop का कॉन्सेप्ट होता ही है और php में भी है। तो आज हम वही देखने वाले हैं। और अगर आपने लूप हमने स्टार्ट की थी तब से नहीं देखा है तो आप पहले वो रेफ़र करिए ताकि आपको अच्छे से लूप क्या होती है, किस तरीके से काम करती है वो आपको पता चल जाए। और अगर मैं बात करूँ तो आज जो foreach loop है वो लूप का लास्ट कॉन्सेप्ट है और यहाँ पे लूप ख़त्म होगी और शायद आगे जाके हम php की फंक्शनलिटी स्टार्ट करेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारी php की प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे। सो, अभी हम स्टार्ट करते हैं फॉर foreach loop के बारे में। So without wasting time let's get started. So अभी हम बात करते हैं foreach loop के बारे में। तो पहले हम हमारा जैम सर्वर ऑन कर देंगे और जैम सर्वर ऑन करने के बाद हम क्या करने वाले हैं, हम हमारे सबलाइम टेक्स्ट एडिटर में चले जाएंगे और ये हमारा हर बार की तरह index dot P H P। अगर आपको नहीं पता है हमारी website का नाम हमने कैसे दिया था डेमो और हमने index dot P H P कहाँ पे बनाया था, तो मैं आपको बता दूँ एच टी डॉक्स वाले फोल्डर में हम बनाने बनाते हैं। और आपको नहीं पता है तो आप पहली या दूसरी वीडियो देख लीजिए, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। हमारे प्लेलिस्ट की दूसरी वीडियो जैम फोल्डर है, जैम सर्वर है, आपको इंस्टॉलेशन भी सिखा देंगी और सब कुछ कॉन्फ़िगरेशन भी आपको सिखा देंगी, तो आप पहले वही जाके देखें। सो अभी हम स्टार्ट करते हैं foreach loop के बारे में। सो, पहले मैं आपको बता दूं foreach loop की ज़रूरत ही क्यों पड़ी, तो मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। सो, हम क्या करते हैं, डॉलर एक एक वेरिएबल के अंदर एक एरे बनाते हैं और एरे के अंदर हम वैल्यू स्टोर करते हैं one two three four five. और अभी हम करेंगे इको। सो हम डायरेक्टली इको करते हैं और यहाँ पे डॉलर ए को प्रिंट करते हैं। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, डेमो, हाँ, पहले तो लोकल होस्ट लिखना पड़ेगा और यहाँ पे हम डेमो देंगे, डेमो। और आप देखेंगे एरर टू स्ट्रिंग कंजर्वेशन, यहाँ पे इस तरीके की एरर आती है। तो हमें अगर एरे को प्रिंट करवाना है तो हमें फॉर लूप की ज़रूरत होती है। फॉर लूप की मदद से हम एरे को प्रिंट करवा सकते हैं। सो हम फॉर लूप लेंगे एक, और foreach loop नहीं, हम पहले फॉर लूप का एग्जांपल देखेंगे और फॉर फिर हम जाके foreach loop देखेंगे। सो हम पहले एक फॉर लूप देखेंगे और उसके अंदर हमने वेरिएबल प्री डिफाइन आ जाता। अगर, अगर आप सबलाइम यूज़ कर रहे हो तो इस तरीके से प्री डिफाइन, पर मैं रेफर करता हूँ आप पहले नोटपैड प्लस प्लस यूज़ करें ताकि आपको सारी सिंटेक्स अच्छे से याद रहे। अभी हम क्या करेंगे, डॉलर ए की साइज़ हमें लेनी पड़ेगी बिकॉज यहाँ पे हमें साइज़ देनी पड़ती है कंडीशन के अंदर। सो हम डॉलर बी के अंदर साइज़ ऑफ एक फंक्शन होता है php के अंदर और उसमें हम डॉलर ए की साइज़ ले लेंगे। सो हमने, हमको साइज़ मिल गई है, यहाँ पे कितनी साइज़ है, फाइव साइज़ यहाँ पे है, तो हम यहाँ पे सिंपल से डॉलर बी लगा देंगे तो यहाँ पे हमें साइज़ मिल गई है। अभी हम क्या करेंगे, इको करवाएंगे फॉर लूप की मदद से और यहाँ पे डॉलर ए करेंगे और यहाँ पे थोड़ी सी एच टी एम एल भी साथ में दे देते हैं। और अगर आपको नहीं पता है एच टी एम एल भी साथ में हम दे सकते हैं php में। सो हमने डॉलर बी, डॉलर बी नहीं, सॉरी, हम क्या प्रिंट करवा रहे थे हमें भी नहीं पता, हम डॉलर बी ही डॉलर ए प्रिंट करवा लेंगे और उसके अंदर हमारा जो होगा इंडेक्स वैल्यू वो डॉलर आई होगा। इंडेक्स चेंज होती रहेगी और प्रिंट होती रहेगी। और control S to save and यहाँ पे हम अभी देखेंगे तो वन टू थ्री फोर फाइव इस तरीके से आ गया है। अगर आ, सो आपने बेसिकली देखा फॉर लूप में इस तरीके से काम होता है। अभी for loop, foreach loop की ज़रूरत क्यों पड़ी? अभी foreach loop की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि वैल्यू डायरेक्टली अगर हम दूसरे वेरिएबल में स्टोर करवा के वही वेरिएबल अगर प्रिंट करवा दे तो सीधे से हमें ऐसी कुछ झंझट नहीं करनी पड़ेगी, साइज़ नहीं ढूंढनी पड़ेगी और काम थोड़ा एफिशिएंसी आ जाएगी foreach loop में। सो, इसको करने के लिए हम कुछ इस तरीके का एग्जाम्पल देखेंगे। हम इसको कमेंट आउट कर देते हैं और हमारा डॉलर ए इस तरीके से ही होगा। और अभी हम लगाएंगे for each loop. For each loop की सिंटेक्स अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पे पहले मैं सब कुछ निकाल देता हूँ। अगर आप पहले आपको foreach loop लिखना है और आपको जो भी वेरिएबल के अंदर जो वैल्यू आएगी, वो वेरिएबल है एरे वाला, वो वेरिएबल को आपको लिखना पड़ेगा, लिख दिया। और एज ए प्री डिफाइन ही आता है एज करके, और इसके अंदर आपको दूसरा आपका जो भी वेरिएबल आपको बनाना है उसी वेरिएबल में स्टोर होगी आपकी वो सारी वैल्यू। सो हम बी में स्टोर करवाएंगे और अभी आप देखेंगे इको करवाएंगे सिंपल से, हमें इको ए को नहीं पर अभी बी को इको करवाना है। अभी कंट्रोल एस टू सेव करेंगे, पहले थोड़ा ब्रैकेट बी आर कर देते हैं, ब्रेक, और यहाँ पे अगर आप आउटपुट, यहाँ पे हम थोड़ा आउटपुट चेंज कर देते हैं, सेवन नाइन सिक्स ऐसा कुछ कर देते हैं। और अभी यहाँ पे कंट्रोल एस टू सेव, और आप देख सकते हैं लूप चल गई है। फॉर लूप में हमें कितना झंझट करना पड़ता था, साइज़ ढूंढनी पड़ती थी और हमें वेरिएबल को डिफाइन करना पड़ता था, फिर जाके हमें इंडेक्स पे जाके प्रिंट करना। बट foreach loop में इतना सा ही और काम पूरा का पूरा वही हो रहा है, आप देख सकते हैं। सो foreach loop में ऐसा इस तरीके से होता है। अगर आपने यहाँ पे की मांगी होती कि हमें की भी प्रिंट करवानी है तो थोड़ा डिफरेंस, थोड़ा सा बेहतरीन नहीं होता और शायद प्रिंट भी नहीं होता। बट यहाँ पे foreach loop की मदद से हम की भी प्रिंट करवा सकते हैं। अगर हमने यहाँ पे प्री डिफाइंड सिंटैक्स अगर आप देखो foreach loop की, सो क्या है, यहाँ पे आपको की देनी पड़ेगी और की के अंदर यहाँ पे इस तरीके का साइन होता है php के अंदर, जो वैल्यू उसके अंदर ओला उसके अंदर स्टोर करता है। सो अभी हम क्या करेंगे, की हमारी होगी एक डॉलर की नाम का वेरिएबल होगा और उसके अंदर हम हमारी वो की भी होगी। सो अभी हम क्या करेंगे, हम की को चेंज करेंगे। सो पहले की की हम रखेंगे, आपको पता ही यहाँ पे की भी एक्सचेंज हो सकती है। पहले की की हम इस तरीके से रखेंगे और दूसरे की की हम रखेंगे वन। सो दूसरे की की हम वन रखेंगे इसके तरह, इस तरह से। शायद एरर तो भी नहीं आनी चाहिए। अभी हम प्रिंट करवाएंगे और कंट्रोल एस टू सेव, ना अभी यहाँ पे इस तरीके का आउटपुट आ गया, आया अच्छे से प्रिंट हो गया है। सो अभी हम की को भी प्रिंट करवा देंगे। की को हम प्रिंट करवाएंगे डॉलर की, और उसके बाद हम थोड़ा सा की का जो स्ट्रिंग है साइन उसको भी प्रिंट करवाएंगे ताकि अच्छे से आपको पता चले। और यहाँ पे हो चुका है शायद, और कंट्रोल एस टू सेव। और अगर भी हम देखेंगे तो आप देख सकते हैं की के साथ वैल्यू भी आ गई है। ए बी सी की हमारे पहले की two three four five six सारे की सारे की भी आ गए। सो foreach loop का फ़ायदा यही है, आपको की भी चाहिए तो आपको की भी मिल सकती है पर्टिकुलर। फॉर लूप में ऐसा नहीं हो सकता, बट foreach loop में एब्सोल्युटली आप ऐसा कर सकते हैं और इसी तरह से foreach loop काम करती है। सो आई होप आप समझ गए हैं किस तरह से मैं क्या कहना चाहता हूँ। अगर आप देखें तो यहाँ पे सिंपल सा लॉजिक है, हमें की भी अभी नहीं चाहिए। आप सिंपल से ऐसा समझिए कि हमारा जो एरे है, एरे को हम डायरेक्ट प्रिंट नहीं कर सकते। सो हम एरे को डायरेक्ट प्रिंट करें भी नहीं करेंगे। फॉर लूप अगर हमने इस तरह से लगाई होती तो हमें भी ऐसा करना पड़ता, फॉर लूप चलानी पड़ती और डायरेक्ट प्रिंट तब भी नहीं होता, हमें यहाँ पे इंडेक्स भी डालना होता तब भी हमारा एरे प्रिंट होता। बट foreach loop में क्या होता है, हमारा एरे डायरेक्ट प्रिंट नहीं होता, बट हमारा जो एरे के अंदर जो वैल्यू है, यही सारी वैल्यू उसको हम दूसरे वेरिएबल के अंदर स्टोर करेंगे foreach loop की मदद से और वही वेरिएबल को प्रिंट करवा देंगे ताकि डायरेक्टली आपको सारी की सारी वैल्यू मिल सके। सो, हमारा वेरिएबल ए है, उसके अंदर हमारी यही सारी वैल्यू है और ए एस बी हमारा ये नया वेरिएबल है, हमको नहीं पता, और उसके अंदर सारी वैल्यू यहाँ पे ट्रांसफ़र होगी। पहली वैल्यू जब आएगी, इस इंडेक्स की वैल्यू यहाँ पे आएगी, सो यही वैल्यू यहाँ से उठकर यहाँ पे स्टोर होगी इसके अंदर, और दूसरी वैल्यू आएगी, दूसरी वैल्यू इसके अंदर आएगी और यहाँ से उठ के इसके अंदर दूसरी वैल्यू स्टोर होगी, तीसरी वैल्यू आएगी और यहाँ से उठकर इसके अंदर स्टोर होगी। तभी हमें डॉलर बी को प्रिंट करवाना है, क्योंकि सारे की सारी वैल्यू यहाँ से आके यहाँ से स्टोर होती है, यहाँ के अंदर इसके अंदर स्टोर हो जाएगी। अगर आप यहाँ पे ए प्रिंट करवाते तो आप देखेंगे क्या आता है आउटपुट।
एरर आ जाती है, आप देखते सकते हैं। एरे को डायरेक्ट प्रिंट हम नहीं करवा सकते, बट एरे को स्टोर करके हम प्रिंट करवा सकते हैं। सो यहाँ पे foreach loop का काम ही यही है, एरे को स्टोर करवाती है। एरे को सिंपल तरीके से स्टोर कर देती है दूसरे वेरिएबल में, और दूसरा वेरिएबल अगर हम देखें डॉलर बी और सेव करवा के हम आउटपुट देखें तो आप देख सकते हैं one two three four five seven six, आप जो भी देख रहे हो। सो आई होप आप समझ गए मैं क्या कहना चाहता हूँ और इस तरीके से काम करती है foreach loop. सो बस आज के लिए इतना ही था, और आप प्रैक्टिस करिए foreach loop की, because foreach loop की ज़रूरत पड़ने ही वाली है। अगर आपने डेटाबेस के अंदर आपकी डेटा की वैल्यू स्टोर की हुई है तो foreach loop ही काम आएगी, बिकॉज यहाँ पे हमारा जो for loop है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा, इसलिए हम foreach loop का यूज़ करते हैं। सो आप प्रैक्टिस करिए किस तरह से काम करती है, की किस तरीके से हम बदल सकते हैं और किस तरीके से इंडेक्स प्री डिफाइन बन सकती है, वो सब कुछ आप देखिए। सो बस आई होप आपने समझ आप समझ गया होगा। सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर ही दीजिए। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।